तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज बनाते हैं हम dhokla sandwich पर बेसन का नहीं, बहुत ही अलग स्टाइल से, बहुत ही ज़्यादा tasty recipe है, तो एंड तक ज़रूर देखना। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरा जो है वो सूजी लिया है और चार से पाँच टेबल स्पून मैंने यहाँ पे दही डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा ग्रीन चिली काट करके डाला हुआ है, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और बहुत ही अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर देते हैं। अब हम इस पर थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका एक ना घोल तैयार कर लेंगे। तो सूजी में थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड होता है तो बहुत ही अच्छे से पानी ऐड करके इसका घोल तैयार कर लिया है। अब हम इसे ढक करके 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 10 मिनट के बाद आप देखेंगे जो ये जो सूजी है ना वो बहुत ही अच्छे से फूल चुका होगा। तो हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच बेकिंग सोडा। उसके बाद थोड़ा सा और पानी ऐड करना है और थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट हमें बना करके इसका बैटर तैयार कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। बैटर तैयार हो चुका है। अब हम कोई भी ग्रीस किया हुआ टीन ले लेंगे या फिर आप कोई भी बर्तन ले सकते, उसमें हम ये बैटर को ट्रांसफ़र कर देंगे अच्छे से। तो recipe को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। ट्रांसफ़र हो चुका है यहाँ पे बर्तन में। मैंने एक कढ़ाई को प्रीहीट कर दिया है पाँच मिनट तक, थोड़ा सा पानी ऐड करके। अब हम बर्तन को बीच में रखेंगे और इसे कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक स्टीम करेंगे। पंद्रह मिनट बाद आप एक बार चेक कर लीजिएगा, जब तक वो स्टीम हो रहा है तब तक हम इसकी स्टफिंग बनाते हैं। तो तेल को गरम कर दिया है, उसमें डाला है जीरा, बारीक कटा हुआ लहसुन, थोड़ा सा सीजल कर लेंगे। उसके बाद दो बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और प्याज को हम थोड़ी देर तक भून लेंगे। प्याज थोड़ा सा भुन जाएगा, ऐड कर देंगे हम उसमें बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और थोड़ा सा नमक, हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और half tea spoon red chilli powder. सारे मसाले को भी हम मिक्स कर देंगे। हाफ टी स्पून क्यूमिंग पाउडर मतलब जीरा पाउडर भी ऐड कर दिया है। सारे मसाले को हम अच्छे से भून लेते हैं। मसाला जब भून जाएगा ना उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर और सारे मसाले को हम ढक करके पाँच मिनट तक कुक कर लेंगे। और ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इसे ऐसे भी रख सकते हैं, बट मैं इसमें बॉयल किया हुआ आलू ऐड कर रही हूँ जिससे कि मसाले का टेस्ट और बढ़ जाता है। तो आलू ऐड कर दिया है और अच्छे से इसे मैश करके मिक्स कर देंगे तो ये मसाला बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ भी हमने जो स्टीम करने के लिए रखा था वो परफेक्टली स्टीम हो चुका है। पंद्रह मिनट ही मुझे लगा था इसे स्टीम करने में। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेते हैं। और ये देखिए हमारा परफेक्ट सा dhokla, सूजी का dhokla बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे किसी भी शेप में कट कर लेंगे। आप बड़ा छोटा किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से खिल चुका है। बीच से भी हम इसे कट कर देंगे और इसके बीच में ना हम जो स्टफिंग बनाया था हमने वो हम इसमें फिल करेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे से स्टफिंग भर देना है और उसके बाद ऊपर वाला जो पार्ट था उसे रख करके इसे हम बंद कर देंगे। तो ये बहुत ही अच्छा सा सूजी का dhokla sandwich बनकर तैयार हो जाता है, जिसे आप Breakfast में खा सकते हैं, लंच में, डिनर में या फिर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा tasty recipe है। आप चाहे ना तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, वरना तवे को गर्म करके थोड़ा सा बस इस ढोकले sandwich को हम सेक देंगे दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा तेल लगा करके तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है सेकना, आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है और चाहे तो आप इसे सेक भी सकते हैं। तो ये recipe बनकर तैयार हो चुकी है। I hope आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। इसे टमाटर की चटनी, कोकोनट की चटनी के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो recipe पसंद आती है तो ज़रूर ट्राई करना। मुझे कमेंट में भी बताना कि आपको recipe कैसी लगी।